सो गाइस बहुत सारे मेरे भाई लोग का Groww app में feature and option trading activate नहीं हो रहा है, किसी किसी का पेंडिंग में रह जा रहा है, किसी किसी का रिजेक्ट हो जा रहा है, किसी का तो मान लीजिए ओटीपी तक नहीं आ रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए, आपने एक छोटा सा मिस्टेक किया है जिसकी वजह से आपका एफ एन ओ एक्टिवेट नहीं हो रहा है Groww app में। तो आप लोग कैसे पता करेंगे कि आखिर आपका क्या मिस्टेक हुआ है, कैसे उसे इंप्रूवमेंट करेंगे और नेक्स्ट टाइम में अप्लाई करते समय, एफ एन ओ को एक्टिवेट करते समय क्या क्या चीज़ों को आप लोग को ध्यान में रखना होगा, जिससे एक बार में ही यानी कि फर्स्ट टाइम में ही आपका feature and option trading activate हो जाए। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं और साथ में कैसे पता करेंगे कि आपको कहां पर जो है कि मिस्टेक हुआ है जिसकी वजह से आपका एफ एन ओ एक्टिवेट नहीं हो रहा है। तो इस वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। सो गाइस देखिए, जिसका भी Groww app में डीमेट अकाउंट है ना, जाहिर सी बात है कि ऑप्शन ट्रेडिंग जरूर करना चाहेगा, जिसकी वजह से वो लोग ऑप्शन ट्रेडिंग जो है एक्टिवेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली देखिए, हम आप लोगों को दिखा दे रहे हैं कि आप लोगों को क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना होगा एक्टिवेट करते समय और क्या आपने मिस्टेक किया है, कैसे आप पता करेंगे कि आखिर आपका गलती कहाँ पर है जिसकी वजह से आपका एफ एन ओ एक्टिवेट नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर सिंपली मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा रहा हूँ कस्टमर सपोर्ट में। कस्टमर सपोर्ट में जाने के बाद मोस्ट विजिटेड टुडे, ठीक है, मोस्ट विजिटेड टुडे में जब आप जाएंगे तो सबसे ज़्यादा जो लोग परेशान हैं, आप यहां पर देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा लोग परेशान हैं वो हैं फीचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग को एक्टिवेट करने में ही। क्योंकि देखिए Groww में इतना बेहतरीन आप लोग को डैशबोर्ड मिलता है ना, जितना कि अदर कंपनियों के ब्रोकिंग ऐप में आप लोग को देखने के लिए नहीं मिलेगा। शायद से इसी वजह से इसमें एफ एन ओ एक्टिवेट करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन अगर सही चीज़ों को ध्यान में रख करके अगर एक्टिवेट किया जाए तो आप लोग को एक्टिवेट करने में बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर जो है कि डिटेल्स आ जाएंगे, जिसमें आप लोगों को अपलोड करने के डिटेल्स अपलोड करने के यहाँ पर जो है कि पूरे ब्यौरा आप लोगों को दिया रहता है। जैसे कि बेसिकली देखिए, बहुत सारे मेरे भाई लोग जो है कि अपने बैंक का स्टेटमेंट अपलोड करते हैं, ठीक है, और उनमें से कुछ लोग ये भी बोल रहे हैं कि भाई क्या मैं फ़ोन पे का स्टेटमेंट अपलोड कर सकता हूं। अब देखिए फ़ोन पे में यहाँ पर से लोग स्टेटमेंट डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आ गए, ठीक है, यहाँ पर हिस्ट्री में जाने के बाद जो स्टेटमेंट यहाँ पर शो होता है ना, ये डाउनलोड स्टेटमेंट, इस स्टेटमेंट को लोग जो है कि डाउनलोड करना चाहते हैं, जबकि कुछ लोग अपलोड भी कर रहे हैं भाई इस स्टेटमेंट को। तो भाई मेरे बता दूं आपको कि देखिए फ़ोन पे का स्टेटमेंट काम नहीं करेगा, ठीक है। आप लोग जब इसमें एफ एन ओ में एक्टिवेट करने के लिए जब अपलोड करोगे डॉक्यूमेंट, तो फ़ोन पे से जो स्टेटमेंट डाउनलोड करोगे वो स्टेटमेंट आपका यहाँ पर बिल्कुल काम नहीं करेगा। तो आप लोगों को ये जो है कि फ़ोन पे का स्टेटमेंट बिल्कुल अपलोड नहीं करना है। आपका कौन सा स्टेटमेंट काम करेगा, तो देखिए या तो आप जो है कि योनो एस बी आई के माध्यम से जो आप स्टेटमेंट डाउनलोड करेंगे वही स्टेटमेंट आप लोग अपलोड करें, वो काम करेगा। या फिर आप बी ओ बी वर्ड के माध्यम से अगर आप स्टेटमेंट डाउनलोड करते हैं तो उस स्टेटमेंट को अपलोड करें, ठीक है, ये स्टेटमेंट काम करेगा। अगर आपका पंजाब नेशनल बैंक है तो वहाँ से मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से जो है कि स्टेटमेंट डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से अपलोड कर कर लीजिए, ठीक है, वो काम करेगा। लेकिन अगर आप जो है कि पासबुक का फ़ोटो खींच करके अपलोड करेंगे, पासबुक में जो आपका स्टेटमेंट है उससे खींच करके अपलोड करेंगे, या फिर आप जो है कि फ़ोन पे के माध्यम से जो स्टेटमेंट डाउनलोड है उसे अपलोड करेंगे, तो भैया ये काम नहीं करेगा। या तो आपका मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से जो स्टेटमेंट आपने डाउनलोड किया है वो काम करेगा, या तो आप बैंक के माध्यम से जो स्टेटमेंट आपको मिला है उसे अपलोड कीजिए तब काम करेगा। और हाँ, दूसरी चीज़ कि जो भी आप डिटेल अपलोड करेंगे किसी भी तरह का जो है कि आपको क्रॉप करके नहीं अपलोड करना है, क्रॉप करके अपलोड करेंगे तो आपका काम नहीं करेगा। और तीसरी चीज़ कि हमारे भाई साहब लोग क्या कर रहे हैं कि भाई दूसरे का अकाउंट का स्टेटमेंट अपलोड कर दे रहे हैं या दूसरे का डिटेल अपलोड कर रहे हैं, तो ये डिटेल भी आप लोगों को अपलोड नहीं करनी है, ठीक। और यहाँ पर ये भी देख लीजिए कि जो भी आप जो है कि फॉर्म सिक्सटीन बी वगैरह जितना भी आप लोग अपलोड करेंगे ना, या तो फोटो के तौर पर अपलोड करो, नहीं तो अगर ज़्यादा पढ़ना है तो आप लोग पीडीएफ बना लो। पीडीएफ बना भी, बनाना भी आसान है, गूगल पर जाकर के सर्च करो इमेज टू पीडीएफ, तमाम सारी वेबसाइट आ जाएंगे, वहाँ से बना लो। और दूसरी चीज़ कि जो आपका फाइल का साइज है वो दस एम बी से कम का होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि आप लोगों को दिक्कत ना हो। और हाँ, जो डॉक्यूमेंट आप लोग यहाँ पर अपलोड करेंगे, चाहे आपका किसी भी तरह का स्टेटमेंट हो, चाहे डीमेट रिपोर्ट हो, चाहे जो है कि फॉर्म सिक्सटीन बी हो, चाहे आपका कोई भी हो, चाहे होल्डिंग का रिपोर्ट हो, ठीक है, उसे बिल्कुल भी आप लोगों को क्रॉप नहीं करना है, बिल्कुल उसे कट पीट नहीं करना है, सीधे आप लोगों को अपलोड करना है, ठीक है। और मैंने साइज़ तो आप लोगों को बता दिया कि दस एम बी से कम का होना चाहिए फाइल। और अगर मान लीजिए आपने अपलोड कर दिया है और अभी तक आपका पेंडिंग में पड़ा हुआ है, अभी तक आपका जो है कि रिक्वेस्ट जो है कि सक्सेस नहीं हुआ है, तो आप लोग को कैसे पता करना है कि आपका जो है कि आपका जो है कि activate क्यों नहीं हो रहा है, आपने कहाँ पर मिस्टेक किया है एफ एन ओ को activate करते समय। तो उसके लिए सिंपली यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस जो आपको दिख रहा है ना, कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद राइज ए टिकट लिखा हुआ है, साथ में लिखा हुआ है get a call in approx, यानी कि रिसीव कॉल, ठीक है। इक्कीस मिनट के अंदर में आपको कॉल आएगा जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो। तो सिंपली राइज ए कॉल पर क्लिक करते हैं। इसके बाद लिखा हुआ है do you want a call back, यानी कि आप क्या चाहते हैं कि Groww के कंपनी के कस्टमर केयर की तरफ से आपके पास कॉल किया जाए, तो yes yes call me back यहाँ पर क्लिक करेंगे और इक्कीस मिनट के अंदर में आपके पास फ़ोन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर रिक्वेस्ट भी आप जो है कि ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए बाईस मिनट के अंदर में मुझे कॉल आ जाएगा, ठीक है, कोई मुझे कॉल करेगा। और यहाँ से आप लोग जानकारी ले लीजिए कि आखिर मेरा एफ एन ओ क्यों नहीं activate हो रहा है, क्या दिक्कत है, कहाँ पर मेरा पेंडिंग में पड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ से आपको सारा का सारा जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।